तो ऐसा क्या हो जाता है जब हम अनियन को कड करते हैं तो हमारी आपको से बहुत सारे आसु आते हैं एकड़ा मतलब गंगा जी बहने लगती है ऐसा क्या होता है जिसके कारण वो जमीन में पाय जाने वाले सारे कोशक तक वो सोख लेता है जैसे की सलफर जब हम अनियन को करते हैं तो वो बहुत सारे एंजाइम रिलीज करता है और वो एंजाइम जाकर रियाक्ट करते हैं सलफर से अनियन सलफर एक बहुत ही बहुत ही जादा धासू खतरनाग गैस बनाता है जिसका नाम ही अपने आपने बहुत जादा खतरनाग है सिन्प्रोप्तनेल एस ओकसाइड रिलीज करता है वो अब ये गैस जाकर सलफियूरिक एसिड बनाती है अन्न ही आखों में अंते हैं वोअ कोई बहुत आनिकारक चीज अंतनाग तो। हमारी आखे उसे वाश करने केань enk primary है liquid टिय hurricanes इसी लिए जब भी हाम प्याज करते हैं तो भाई आखों से गंगा चीह पहने लगती है So I hope आपको समझ में आया हो कि भाई ऐसा क्या हो जाता है कि हम इन कांदों को काटते वक्त रोते रहते हैं So अगर आप चाहते हैं कि भाई आपको रोना ना है वैसे तो जपान के साइंटिस्टों ने ऐसे प्याज बना लिये जो बिल्कुल भी आँखों से आसू नहीं आने देंगे उन्हें काटते वक्त लेकिन अभी ऐसे प्याज मार्केट में आने में बहुत जादा टाइम है So तिल्द अगर आप चाहते हैं कि आपके आँखों से बिल्कुल भी आसू ना है So आप इन प्याज को फ्रिज में रख सकते हैं या फ्रिजर में रख सकते हैं कुछ देर के लिए ताकि आपके आँखों से इन्हें काटते वक्त आसू ना है ठीक है? चलो So आपको आए हो बहुत अच्छी लगी हो ये वीडियो अगर लगी हो तो हिट दा लाइक बटन और शेयर विग दियो ओल फ्रेंग्स And stay tuned with us because आज हम करने वाले हैं बहुत बहुत धमाकेदार वीडियोज लाने वाले हैं उन्हें जरूर से जरूर देखने आएगेगा Till then be safe, stay safe, stay at your home Bye-bye, see you soon